सो हे एवरीवन, और वापस से स्वागत है आपका SkillSharp में। और आज हम देखने वाले हैं कि हम एक्सेल में ग्रुपिंग अनग्रुपिंग कैसे कर सकते हैं और साथ में हम Freez का इस्तेमाल भी एक्सेल में किस चीज़ के लिए किया जा सकता है इसके बारे में देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको इंट्रोड्यूस कर देता हूँ। ये है आ, मैंने एक नई एक्सेल वर्कशीट बनाई है। तो इस वर्कशीट में एक्चुअली क्या है ना कि हमारी इंडिया की सबसे पॉपुलर आईटी कंपनी टीसीएस का इसमें प्रॉफिट एंड लॉस का डाटा है। तो ये डाटा मेनली आपको गूगल पे भी मिल जाएगा या फिर आप एनएससी की वेबसाइट से भी डाउनलोड कर सकते हैं। ओके, तो ये डाटा में एक्चुअली क्या है कि आप यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे ना सारे रोज़ में यहाँ पे कैटेगरीज दी हुई है, जैसे कि sales, expenses, taxes, net profit, EPS, ये सारी चीज़ें दी हुई है जो फाइनेंशियल टर्म्स है। ओके, और यहाँ पे आप देख सकते हो कि मार्च 2013 से लेकर के मार्च 2022 तक इन्होंने ये डाटा दिया हुआ है। ओके, उसके बाद इन्होंने कुछ फंक्शंस भी यहाँ पे परफॉर्म किए हैं इन लास्ट के तीन कॉलम्स में, राइट। तो ये डाटा कुछ इस तरह से उन्होंने यहाँ पे पूरा कैलकुलेट करके दिया हुआ है। और ये बीच में जो है ये रिस्पेक्टिव डाटा है अलग अलग कैटेगरीज का अलग अलग टाइम फ्रेम के लिए आप यहाँ पे देख सकते हो। ओके, तो ये बेसिक इंट्रोडक्शन था profit and loss statement of TCS, right. तो हम आते हैं हमारे पॉइंट पे कि हमें ग्रुपिंग की क्या ज़रूरत पड़ रही है। तो मान लीजिए ना कि यार क्या होता है कि आ, किसी को ना हमें सिर्फ ये स्टैटिस्टिक्स जो है लास्ट के तीन कॉलम में, ट्रेलिंग, बेस्ट केस और वर्स्ट केस, हमें इन चीज़ों को ही ज़्यादा फोकस करना है या हाईलाइट करना है, हमें इन चीज़ों को ही ज़्यादा दिखाना है। और फिर भी हम ऐसा तो क्या कर सकते हैं कि यार हम ये जो डाटा है मार्च थर्टीन से लेके मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी टू तक का वो नहीं दिखाए। तो बेसिकली हमें डाटा रखना भी है, बस यहाँ से हाइड करना है। तो क्या कर सकते हैं ना, हम इस डाटा को ग्रुप कर सकते हैं। तो चलो देखते हैं कि हम इस डाटा को ग्रुप कैसे करेंगे। तो बेसिकली मैं क्या करता हूँ ना, कॉलम बी से लेके ना कॉलम के तक जहाँ तक हमारा डाटा है, हम मैं सारे डाटा को यहाँ पे सिलेक्ट कर लूँगा मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी टू तक का। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी टू तक को डाटा सिलेक्ट कर लिया है। तो यहाँ पे हमें क्या करना है ना, हमें सबसे पहले जाना है हमारे डाटा टैब में। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे हमें डाटा का टैब मिल जाएगा, राइट। ये है डाटा। तो हमें सबसे पहले इसमें जाना है। तो मैं सबसे पहले जाता हूँ डाटा में। उसके लिए हम प्रेस करेंगे, ओके, अल्ट प्रेस करेंगे। हमें डाटा में जाने के लिए ए प्रेस करना पड़ेगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो। ओके, तो अभी हम करंटली डाटा में हैं। तो यहाँ पे ना ग्रुप और अनग्रुप के कुछ फंक्शंस हमें यहाँ पे डाटा में मिल जाते हैं, तो हमें ना उनका इस्तेमाल करना है। तो कहाँ पे है ग्रुप और अनग्रुप का, तो आप यहाँ पे देख सकते हो ये जो सेक्शन है पूरा, इस सेक्शन में हमें वो सारी चीज़ें मिल जाएगी। और अब जैसे कि आप देख सकते हो कि यहाँ पे हमें ग्रुप अनग्रुप की ये दोनों ग्रुप और अनग्रुप दोनों चीज़ें यहाँ पे मिल गई है, राइट। तो इसका इस्तेमाल करना है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो ग्रुप के लिए हम जी की से कर सकते हैं और अनग्रुप को हम यू की से एक्सेस कर सकते हैं, राइट। तो सबसे पहले हम आ, चलते हैं डाटा में और डाटा में हम चलते हैं जी, तो ग्रुप में। तो आप यहाँ पे देख सकते हो डाउन एरो की से आप नेविगेट कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे एंटर प्रेस करता हूँ। तो जैसे ही मैंने यहाँ पे एंटर प्रेस कर दिया तो यहाँ पे ये जो हमारे बी कॉलम से लेके के कॉलम तक का डाटा है ये एक ग्रुप में फिट हो गया। तो कि जहाँ पे हमें सारी रोज़ दिखाई देती है ना, वहाँ पे हमें ये ग्रुप और अनग्रुप का हमें दिखाई दे रहा है, यहाँ पे आप देख सकते हो। ओके, तो मैं जैसे ही इस माइनस साइन पे क्लिक करता हूँ तो ये डाटा कोलैप्स हो गया, राइट। तो ये डाटा कोलैप्स हो गया मतलब आपको एक आइडिया आ गया होगा कि यहाँ पे आपको प्लस साइन आ गया और आप यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे सिर्फ आपको ट्रेलिंग वर्स्ट केस और बेस्ट केस का डाटा यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि वो डाटा चला गया? नहीं, ऑब्वियसली नहीं, बस हमने उसको एक ग्रुप करके हाइड कर दिया है। ये देखो, जैसे ही मैं प्लस पे क्लिक करता हूँ वो सारा डाटा भी हमें विजिबल हो जाता है और जैसे ही मैं उसको माइनस करता हूँ हम वो सारे डाटा को हाइड कर सकते हैं। तो ये तो फर्स्ट हो गया कि ग्रुपिंग और अनग्रुपिंग हम क्यों और किस लिए कर सकते हैं। मेन चीज़ कि ये ग्रुपिंग और अनग्रुपिंग जो है ये रोज़ पे भी सिमिलर केस में अप्लाई होती है। तो चलो हम सेकंड चीज़ की तरफ बढ़ते हैं एक्सेल में हमारे, और सेकंड चीज़ है Freez, राइट। तो अभी ठीक है यार, लेकिन किसी को अगर डाटा देखना ही है पूरा, ओके, उसको हाइड नहीं करना है, तो क्या करेगा ना, वो स्क्रॉल करेगा। लेकिन जैसे कि आप यहाँ पे प्रॉब्लम देख रहे हो, जैसे कि मैं स्क्रॉल कर रहा हूँ तो मान लो कि मुझे ना सेल्स का डाटा देखना है ट्वेंटी ट्वेंटी टू के लिए, ओके। तो मैं इसको थोड़ा और जूम आउट कर देता हूँ, ओके। तो अभी मेरे को सेल्स का डाटा देखना है ट्वेंटी ट्वेंटी टू के लिए, तो मेरे को स्क्रॉल करना पड़ेगा। और जैसे ही मैं इसको स्क्रॉल करता हूँ ट्वेंटी ट्वेंटी टू तक का, तब मेरी जो हेडिंग्स थी राइट साइड में, जो मेरी रोज़ वाली हेडिंग्स थी, वो तो मेरे को नहीं दिख रही। तो ये तो कभी-कभी प्रॉब्लम हो जाएगा बड़े टेबल में। तो ऐसा मैं क्या करूँ कि वो जो हेडिंग्स है वो Freez हो जाए और ये सारा डाटा जो है उसके बॉटम साइड पे या फिर उसके डाउन साइड से फ्लो होता हुआ निकल जाए, ओके। तो इसके लिए हमें Freez फंक्शनैलिटी का इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो हमारा जो रोज़ की हेडिंग्स है, जैसे कि सेल्स, एक्सपेंसेस, ऑपरेटिंग प्रॉफिट और ये सारी जो हेडिंग्स आपको यहाँ पे दिखाई दे रही है ए कॉलम में, तो मैं ए कॉलम को सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो हम फिर से कीबोर्ड शॉर्टकट्स का इस्तेमाल करेंगे, हॉट कीज़ का। तो मैं अल्ट प्रेस करता हूँ। तो अल्ट प्रेस करने के बाद हमें जाना है व्यू में, ओके। व्यू के लिए आप यहाँ पे देख सकते हो कि व्यू के लिए हमें आ, जो चाहिए होगा हमें डब्ल्यू प्रेस करना पड़ेगा, आप यहाँ पे देख सकते हो, ओके। तो मैं अल्ट डब्ल्यू, तो ये हम आ गए व्यू में। ओके, तो यहाँ पे भी आप फिर से देख सकते हो कि हमें Freez और UnFreez वाली जो फंक्शनैलिटी है उसे अगर हमें एक्सेस करना है तो उसके लिए हमें एफ़ प्रेस करना पड़ेगा। आप यहाँ पे देख सकते हो कि उसके लिए हमें एफ़ प्रेस करना पड़ेगा। ओके, तो मैं यहाँ पे प्रेस करता हूँ एफ़, राइट। तो एफ़ जैसे ही मैंने प्रेस किया तो मेरे पास यहाँ पे ना तीन ऑप्शन मिल जाएंगे। तो फर्स्ट ऑप्शन जो मेरा है वो कि हम ना एक स्पेसिफिक रेंज, मतलब एक सेल के अराउंड का जो भी एरिया होगा उसको हम Freez कर सकते हैं। अदर देन हम ये कर सकते हैं कि हम टॉप रो को Freez कर सकते हैं या फिर हम जो हमारा फर्स्ट कॉलम होता है उसको Freez कर सकते हैं। तो हमने अभी तो कॉलम सिलेक्ट किया हुआ है, तो चलो हम कॉलम को ही Freez कर देते हैं। तो मैं जैसे ही यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो अभी हमारा फर्स्ट कॉलम Freez हो गया। आपको कुछ ज़्यादा तो नोटिस यहाँ पे नहीं हो रहा होगा। इसी चीज़ आपको आइडेंटिफाई कर के दिखाता हूँ कि आप यहाँ पे देख सकते हो कि ये देखो यहाँ पे आपको एक वर्टिकल लाइन सी बनी दिखाई दे रही होगी। ओके, तो ये मतलब यहाँ पे एक बॉर्डर सेक्शन पड़ गया है। तो इसका अभी Freez का इस्तेमाल क्या हुआ चलो देखते हैं। अभी मैं जैसे इसको स्क्रॉल करता हूँ तो आप देखिए मैं मार्च 2020 तक 2022 तक पहुँच गया हूँ, लेकिन जो मेरे आ, रो साइज़ में हेडिंग थे, रो में जो मेरे हेडिंग थे वो अभी भी आ, वहाँ पे ही है और जो मेरा डाटा है वो फ्रीली फ्लो कर रहा है डाउन दैट हेडिंग्स, राइट। उस हेडिंग के नीचे से वो फ्रीली फ्लोट कर रहा है। तो ऐसे हमने, हम कह सकते हैं कि ये कॉलम को हमने लॉक कर दिया है। आप कितना भी स्क्रॉल कीजिए ये कॉलम यहीं पे रहेगा। ओके, और सेम चीज़ ना आ, हम रोज़ के लिए भी कर सकते हैं। हमने सारी चीज़ों को पहले तो UnFreez कर दिया है, अभी हमें इसको Freez करना है। ओके, तो हम सबसे पहले अल्ट, अल्ट डब्ल्यू को प्रेस करेंगे, उसके बाद हम यहाँ पे एफ़ को प्रेस करेंगे और हमने बी फाइव को सिलेक्ट किया हुआ है और हमने यहाँ पे इसको सिलेक्ट कर लिया। ओके, तो अभी आप देख सकते हो कि ये जो सारा एरिया है, मतलब मैं इसको अगर अप साइड में स्क्रॉल करता हूँ तो आप देखो कि ये जो कॉलम्स है वो कॉलम्स वाली हेडिंग वहीं पे रह रही है। ओके, स्क्रोलिंग करने के बाद भी। और अगर मैं इसको ना लेफ़्ट राइट भी स्क्रॉल करता हूँ तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि मेरी जो हॉरिजॉन्टल हेडिंग्स है वो भी वहीं पे रह रही है। मतलब यहाँ पे बेसिकली हो क्या रहा है ना यार कि ये जो चार कॉलम्स है वो फ्री, चार रोज़ फ्री हो गए, Freez हो गए, और ये जो ए कॉलम है वो ए कॉलम भी Freez हो गया है। तो बेसिकली हम Freez और UnFreez का इस तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं। एक इंपॉर्टेंट चीज़ जो मैंने अभी आपके साथ ऑब्ज़र्व की कि UnFreez के लिए ना आप कोई दूसरा ऑप्शन सिलेक्ट कर सकते हैं, या फिर UnFreez के लिए आप सेम चीज़ को दोबारा रिपीट कीजिए, वो UnFreez हो जाएगा। तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और इंटरेस्टिंग टॉपिक्स के साथ माइक्रोसॉफ्ट Excel के। और आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तब तक के लिए बाय बाय।